नमस्कार, तो मेरा गांव मेरा देश है कि यूपी एडिशन में एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं आपके साथ Kavendra Chauhan. uttar pradesh में विधानसभा के चुनाव हो चुके हैं, नतीजे आ चुके हैं, कौन जीता कौन हारा आप सभी को घर घर तक पता है कि किसकी जीत हुई किसकी हार हुई। लेकिन इसके बाद अब क्या है, क्या माहौल में कोई बदलाव है, क्या मौसम में क्या गर्मी बढ़ गई है या कम हो गई है, क्या कैराना में शिमला जैसे हालात हैं या नहीं हैं, या फिर अब क्या क्या बदलाव देखने को मिलेंगे जो बीते पाँच सालों में हमने या आपने नहीं देखे। और बाकी जो जिन जिनकी जीत हुई है उन उनकी जीत के बाद लोगों का आखिर क्या कुछ कहना है, क्या लोगों को उम्मीद है कि जिनकी जीत हुई है वो उनके साथ किए गए दावों और वादों पर खरा उतरेंगे, उनके साथ किए गए दावों और वादों को पूरा करेंगे, या फिर जनता अभी भी परेशान है, हैरान है, आशंकित है। इन सभी मुद्दों को लेकर हम बातचीत करेंगे। और लगातार जैसे जैसे आपको बता दें कि चुनाव जैसे ही खत्म हुआ था उसके बाद ये निर्णय लिया गया था कि कार्यक्रम लगातार और निरंतर जारी रहेगा, बदस्तूर जारी रहेगा और लगातार हम लोगों से उनका हालचाल लेते रहेंगे, क्योंकि हालचाल लेने से ही आगे की रणनीति को बनाया जा सकता है कि आखिर सियासत क्या कुछ कहती है। इसको लेकर आज हम गोंडा से बातचीत करेंगे। गोंडा में क्या रहा सियासी माहौल, क्या सियासी ताप रहा, इसके बाद जीत के बाद लोगों का क्या कुछ कहना है और इस जीत के पीछे आखिर क्या क्या मुद्दे हैं, क्या क्या मायने हैं और इस जीत के पीछे का सबसे बड़ा फैक्टर क्या है, एक्स फैक्टर क्या है और इस जीत के पीछे का हीरो कौन है, इन सभी बातों को जानेंगे, समझेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ तस्वीरों से आपका तारुफ करा देते हैं ताकि तस्वीरें आप देख सकें, क्योंकि तस्वीरें बहुत कुछ बोलती हैं। तस्वीरें आखिरकार होती तो शांत है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये तस्वीरें शांत हैं, लेकिन ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ बयां कर रही हैं, बहुत कुछ बोल रही हैं। और जब तस्वीरें बोलती हैं तो जरूरत नहीं कि कोई और भी इनको बोलकर बल प्रदान करे। तो तस्वीरों के बाद अब चेहरों पर चलते हैं। चेहरे आखिर सच बयां करते हैं और ऐसे में हमारे संवाददाता अनुराग कुमार साहब हमारे साथ गोंडा से स्क्रीन पर मौजूद हैं और उसके साथ ही साथ एक हमारे साथ एक और हम दर्शक हमारे साथ जुड़ेंगे, उनसे भी हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो अनुराग सिंह आपसे जानना चाहेंगे, अनुराग कुमार जी, कि गोंडा में क्या परिस्थितियां रही, चुनाव संपन्न हुए, अब जो चुनाव में जीत हुई है उसके पीछे एक्स फैक्टर क्या है, चुनाव में जीत का सबसे बड़ा हीरो वहां की जनता किसे मान रही है और चुनाव में जीत जिस पार्टी को मिली है उस पार्टी की जीत के पीछे सबसे जीतोड़ मेहनत किसकी बताई जा रही है?
हम दर्शकों को बता दें कि गोंडा में जिस तरीके से भाजपा ने सातों सीटें पर अपना कब्जा जमाया है और पिछली बार भी दो हज़ार सत्रह में भी गोंडा में सातों सीटें में भाजपा कब्जा की थी और इस बार गोंडा ने दोबारा क्लीन स्वीप किया है। तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि गोंडा में मोदी और योगी का जादू चला है और जिसके बाद गोंडा में जो सात विधानसभा क्षेत्र हैं सातों पे भाजपा की कब्जा हुई है।
हम्म हम्म हम्म।
तो और जनता इस बार विकास के नाम पर यहाँ पर वोट दे रही है और कह रही है कि जिस तरीके से हम लोगों ने पिछली बार सरकार ने कुछ काम किया, कुछ कमी रह गई है, जैसे युवाओं को रोजगार की दिक्कत है, तो कुछ जो कमी रह गई है वो सरकार इस बार पूरा करेगी।
नहीं, कहीं देखिए
तो गोंडा के
अनुराग जी, कहीं की बात तो कहीं की, लेकिन अगर आप गोंडा में बता रहे हैं कि सात की सात सीटों पर बीजेपी ने परचम लहरा दिया, तो मतलब गोंडा में तो लहर थी।
जी बिल्कुल, हम आपको साफ तौर से बता रहे हैं कि जिस तरीके से गोंडा में शुद्ध देखा जा सकता है भाजपा की लहर है और इसमें अहम योगदान गोंडा के सांसद बृजभूषण शरण सिंह, जो कैसरगंज से सांसद हैं, भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत की है।
हम्म हम्म
उन्होंने पूरे मंडल पे काम किया था और मंडल की बीस सीटों पे सोलह सीटें भाजपा ने जीता। तो इसका अंदाजा लगाया जा सकता है जो देवीपाटन मंडल है, हम गोंडा नहीं पूरे मंडल की बात कर रहे हैं, वहां पर योगी और मोदी का जादू चला है और पूरे मंडल पे बीस में से सोलह सीटें भाजपा जीत पाई है।
बिल्कुल। और एक और आ, हमारे साथ एक और साथी स्क्रीन पर हैं, अपना नाम बताइएगा सर।
जी।
बोल रहा हूँ।
जी सर, एक एक बार रिपीट कर दीजिएगा।
विवेक, मैं विवेक सिंह।
अच्छा, विवेक जी। विवेक जी, आप थोड़ा सा ये बताइएगा कि जीत के बाद जनता कितनी खुश है और अब वो कौन से काम है जो आप उम्मीद करते हैं कि इस बार, अब जब सातों की सातों विधानसभा सीटें आपके बीजेपी की झोली में दी है जनता ने, तो ऐसे वो कौन से काम है जिनकी उम्मीद इस बार जनता लगाकर बैठी है?
हाँ जी। देखिए, जनता को जो उम्मीदें हैं अ, इस टाइम में कम से कम जो अ, छुट्टा जानवरों से लोग परेशान थे। जैसे यहाँ पर जो सबसे मेन प्राइमरी वर्क है लोगों का खेती है, तो जब खेती अ, में जो है लोग परेशान थे छुट्टा जानवरों की वजह से, जैसा कि अभी नरेंद्र मोदी जी आए थे कुछ टाइम पहले, उन्होंने ये प्रॉमिस किया था कि भई हम इसके बारे में काम करेंगे, छुट्टा जानवरों से निजात दिलाएंगे जीत के बाद।
हम्म
तो लोगों को उम्मीद है कि शायद इससे निजात मिलेगी।
ठीक है, छुट्टा जानवरों से निजात मिलेगी ऐसा लोगों को उम्मीद है। और चुनाव से पहले दरअसल समाजवादी पार्टी के जो लोग थे बड़ा दम भर रहे थे कि यहाँ से जीत लगभग उन्हीं की है, तय उन्हीं की है, लेकिन समाजवादी पार्टी की अगर मैं स्पेसिफिक तौर पर बात करूं तो उनके लिए समस्या कहाँ आन खड़ी थी?
देखिए, जनता सारी चीज़ समझ चुकी है और देख चुकी है कि समाजवादी पार्टी में, पिछली समाजवादी प-, पार्टी में क्या था और जिस तरीके से कानून व्यवस्था इस तरीके से अपने उस पे थी कि लोगों को सुनी नहीं जाती थी, लोगों के काम नहीं होते थे। तो इन सब चक्कर में अब जनता ये चीज़ समझ चुकी है कि सपा सरकार में क्या होना है और क्या नहीं होना है। तो वो फालतू इस चीज़ पे वो भर रहे थे कि भाई उनकी गवर्नमेंट आनी है।
हम्म
तो लोग समझते हैं कि योगी जी और मोदी जी विकास के रास्ते पे ले जा रहे हैं। थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, थोड़ी अन-, अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर और ये छोटा जानवरों को लेकर, तो ये अब वादे कर रहे हैं कि अभी कोरोना के बाद इन सब पे काम किया जाएगा। तो जनता इसी उम्मीद पर बीजेपी को वोट की है कि भाई इसके बाद जो है बीजेपी को वोट दिया जाएगा और इस पे काम करेगी और जनता को मिलेगा।
यही सब।
हम्म, जी ठीक है। लेकिन अ, अभी आपको बता दें कि जो विधायक है, बताया जा रहा था कि स्थानीय विधायकों से नाराजगी थी, लेकिन फिर भी वोट बम पर पड़ा है।
हम्म। नहीं, हम्म। देखिए, स्थानीय विधायकों से नाराजगी का, देखिए जो भी लोग सत्ता में होते हैं तो जनता को उम्मीदें इतनी ज्यादा होती हैं कि वो पूरा ना होने पे कहीं ना कहीं ऐसा होता ही है। जब सपा के भी विधायक थे तो भी लोगों को उम्मीदें इतनी थी कि सपा को हटा के, सपा के विधायक को हटा के बीजेपी को विधायक को बनाया होता।
हम्म। तो हटा दिया ना सर, हटा दिया ना, हटा दिया ना।
नहीं, कहाँ पे हटा दिया? ये विधायक सपा को हटाया था, अभी भाजपा के विधायक थे और फिर जीत भाजपा के ही विधायक की हुई है।
हम्म। ठीक है। तो
तो सत्ता पक्ष से थोड़ी सी नाराजगी तो रहती है पब्लिक को, लेकिन यह है कि अब ऐसा भी नहीं होता कि हर किसी को सेटिस्फाइड किया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
तो अब कहीं ना कहीं अगर उनकी जीत हुई है तो उन लोगों की संख्या ज्यादा थी।
ठीक है। और दर्शक क्योंकि देख रहे हैं तो ये बताने की ज़रा जहमत कीजिएगा कि गोंडा में आप बता रहे हैं कि सात की सात सीटें जो है वो बीजेपी के पाले में चली गई, वो कौन सी सीट थी जो आपको लग रहा था कि फंसी हुई है और उस सीट पर परिवर्तन हो भी सकता था और होना चाहिए भी था, ऐसा कुछ?
देखिए, इसमें दो सीटें ऐसी थी, जैसे करनैलगंज की बात करें और गोंडा सदर की बात करें, क्योंकि गोंडा सदर में थोड़ा जो इससे पहले जो चुनाव लड़ रहे थे सूरज सिंह, उनके पिताजी पूर्व मंत्री थे, कैबिनेट मंत्री, तो थोड़ा सा उनका एक, उनकी डेथ के बाद लोगों का ये था कि एक सहानुभूति थी उनको, उनको लेकर।
हम्म। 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 हम्म।
एक बार थोड़ा सा जनता ये चाहती थी कि पंडित सिंह के बाद थोड़ा सा विधायक को सपोर्ट किया जाए, सूरज सिंह को सपोर्ट किया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं इस लेवल पे उनकी पॉपुलेशन नहीं थी कि जो विधायक बना सके।
हम्म। हम्म। ठीक है। एक और हमारे साथ एक और दिखाई दे रहे हैं हमें स्क्रीन पर, एक और हमारे साथ जुड़ गए हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका, नाम बता दीजिएगा।
जी, हमारा नाम मोहम्मद कलीम है सर।
ठीक है करीम साहब, ये बताइए मुझको कि अ, गोंडा तो पूरा भगवा में हो गया, तो ऐसे में वो कौन सा फैक्टर है, उस फैक्टर को जानने की कोशिश कर रहे हैं, उसके साथ ये भी जानेंगे कि आखिर आगे जो पाँच साल है उनमें क्या क्या चीज़ें हैं जो गोंडा मांग रहा है, जो गोंडा को चाहिए। और अब जब इतनी बड़ी जीत आपने दी है, गोंडा वासियों ने जब इतनी बड़ी जीत बीजेपी को दी है, तो उन कामों को बीजेपी को जरूर कराना चाहिए। उन चीज़ों को बताने की आप कोशिश करिएगा और हम इस कार्यक्रम के माध्यम से उन्हीं चीज़ों को जानने की कोशिश करें। लेकिन सबसे पहले एक्स फैक्टर बताइए, वो कौन सा फैक्टर है जो सबसे ज़्यादा चल गया, वो जादू कौन सा है जो सबसे ज़्यादा चला है गोंडा में?
जी, वैसे तो विकास के नाम पे लोगों ने वोट मांगा, लोगों ने दिया, लेकिन हम ये चाहेंगे कि कुछ जगह जैसे विकास हो, गोंडा में पार्क नहीं है,
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बढ़िया सा एक पार्क हो जाए, क्योंकि आदमी लेके जाए फैमिली के साथ घूमे टहले, थोड़ा सा वो हो।
हम्म।
और सरकारी स्कूल जैसे कि शिक्षा विषय डी फार्मा फार्मासिस्ट वाली जो पढ़ाई होती है गोंडा में है नहीं, तो हम ये चाहेंगे कुछ सरकारी स्कूल हो जाए, क्योंकि जो बच्चे बाहर पढ़ने जाते हैं यहाँ से लखनऊ, दिल्ली, मुंबई, और डी फार्मा फार्मासिस्ट ये सब एन आर एस एम ये सब पढ़ाई जो होती है सर,
हम्म। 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 हम्म।
हम ये चाहेंगे कि गोंडा में हो जाए तो और अच्छा रहेगा पब्लिक के लिए और अच्छा रहेगा।
तो गोंडा में पार्क चाहिए और सरकारी स्कूल चाहिए।
जी सर।
जी बहुत बढ़िया। हमारे साथ अनुराग जी भी जुड़े हैं। अनुराग कुमार जी, क्या लगता है गोंडा में पार्क, सर बता रहे हैं कि पार्क चाहिए ताकि थोड़ा बहुत घूम आए, मन टहल जाए और मन भी थोड़ा शांति रहे, तो क्या है पार्क वार्क क्या है नहीं क्या गोंडा में सर?
नहीं सर, हेलो।
हाँ हाँ जी बोलिए बोलिए बोलिए। अनुराग जी का अनम्यूट कीजिए जरा, बी सी आर। हम्म
मैं कह रहा हूं कि जिस तरीके से इन्होंने बात की है तो गोंडा में टूरिस्ट प्लेस से गोंडा क्योंकि अयोध्या से सटा हुआ है, इस लिहाज से गोंडा को एक टूरिस्ट प्लेस में डेवलप होना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म
और गोंडा से बगल में यही श्रावस्ती है जो इसी मंडल में आता है, वहां से देश विदेश के कोने कोने से लोग आते हैं।
हम्म हम्म
तो कुछ पूर्व विधायक ने थोड़ी सा काम किया है, गोंडा में एक क्रांति उपवन बनाया है जो लखनऊ रोड पे बनाया जा रहा है, अभी कंप्लीट नहीं हो पाया।
हम्म
जैसे वो बन जाएगा तो थोड़ी सा पार्क, लोगों को घूमने की जगह मिलेगी। सगरा तालाब है, वो ऐतिहासिक रूप से गोंडा की धरोहर है, वहां पर बोटिंग वगैरह शुरुआत की गई है।
हम्म
तो गोंडा में जो, जो लोग एंटरटेनमेंट के लिए निकलना चाहें तो ऐसे जगहों पर जा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं थोड़ी सा अब बदलाव की जरूरत है हर जिले में। और गोंडा जो गोंडा की जो मुख्य समस्या है जो शहर में जाम के लिए, तो इसके लिए जाम को निजात दिलाने के लिए यहाँ पर लोगों को रिंग रोड की जरूरत है गोंडा में। वो विधायक को पहल करनी पड़ेगी कि गोंडा को रिंग रोड मिले। गोंडा में सीवर लाइन नहीं है, देश की आजादी के बाद गोंडा का नगर पालिका क्षेत्र का दायरा नहीं बढ़ा है। तो पहले काम यह है विधायक को काम करना पड़ेगा कि गोंडा का जो नगर पालिका क्षेत्र का दायरा है उसको बढ़ाने के लिए पहल करनी पड़ेगी, जिससे नगर पालिका का क्षेत्र बढ़ाया जा सके।
हम्म हम्म
और गोंडा के जो सत्रह गांव के लिए लिस्ट बनाई गई है जो उनको नगर पालिका में जोड़ना है वो उनको जोड़ा जाए।
हम्म
उसके बाद गोंडा में सीवर लाइन की जो पास हो जाएगा और जिसके बाद सीवर लाइन से लोगों को एक जो मुख्य समस्या है, मूलभूत समस्या सीवर लाइन बहुत बड़ी समस्या है गोंडा के लिए।
हम्म
गोंडा के जो ड्रेनेज का पानी है वो निकलने के लिए कोई बहुत अच्छी व्यवस्था नहीं है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं सीवर लाइन की पहले प्रायोरिटी पे जरूरत है, जिसके लिए गोंडा से फाइल लखनऊ भी जा चुकी है, शासन स्तर पर लंबित है।
हम्म हम्म
तो सरकार को इस सब मामलों में देखना पड़ेगा, इस पर पहल करनी पड़ेगी, जिससे कि जिस तरीके से बहुमत में सरकार आई है, जनता ने जनादेश दिया है और मंडल से सोलह सीटें भी जीत के गई है, तब इसका कुछ असर दिखेगा और जनता में एक इम्पैक्ट पड़ेगा कि आगे भी आने वाले समय में फिर भाजपा के लिए जनता सोचेगी।
हम्म हम्म हम्म
नहीं तो जिस तरीके से इस बार दोबारा जनादेश दिया, अगर इस बार भाजपा नहीं कर पाएगी तो आगे इनके लिए समस्या पैदा हो सकती है।
ठीक है ठीक है। सबसे सबसे पहले तो आपने जो टूरिस्ट प्लेस वाली बात की वो सबसे ठीक है, क्योंकि इससे क्या होता है कि टूरिज्म पर अगर हम थोड़ा काम करते हैं तो काफ़ी लोगों को फ़ायदा होता है, स्थानीय लोगों को तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है, स्थानीय दुकानदारों को भी फ़ायदा होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो है उसमें विकसित होती हैं।
जी,
लेकिन एक वो चीज़ बताने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि हम विपक्ष का भी थोड़ा फ़ायदा कर देते हैं अपने कार्यक्रम से, वो चीज़ बताने की चीज़ कीजिएगा कि अगर जिस पर काम नहीं हुआ तो समस्या आ जाएगी। एक चीज़ होती है, हर जिले में होती है।
जैसे गोंडा में जी, मैं बता दूं, गोंडा में जैसे युवाओं को रोजगार की आवश्यकता है, गोंडा में कोई ऐसी फैक्ट्री नहीं है जिससे युवाओं को रोजगार मिल सके।
हम्म हम्म
गोंडा में कैश क्राफ्ट, क्योंकि ये खेतिहर इलाका है, यहाँ पर गन्ने की फसल बहुत अच्छी होती है, इसलिए मंडल में पांच चीनी मिल के अगल बगल पांच चीनी मिल की स्थापना है।
हम्म
तो चीनी मिल लोगों को, किसानों को तो पैसा मिल जा रहा है चीनी मिल के माध्यम से, लेकिन युवाओं को रोजगार के क्षेत्र में सरकार को काम करना पड़ेगा।
हम्म हम्म
सरकार जिस तरीके से गोंडा में जो प्राइवेट स्कूल है, है लेकिन सरकारी कॉलेज कोई यूनिवर्सिटी नहीं है गोंडा में।
हम्म
मंडल मुख्यालय होने के बाद गोंडा को सबसे ज्यादा जरूरत है तो यूनिवर्सिटी की जरूरत है।
हम्म हम्म
गोंडा में मेडिकल कॉलेज का लोकार्पण हुआ, अभी शिलान्यास होना बाकी है, तो मेडिकल कॉलेज भी बनना जरूरी है।
हम्म हम्म
तो ये सब मूलभूत सुविधाएं हैं गोंडा को।
हम्म हम्म
स्वास्थ्य, सड़क और बिजली, पानी, इन इन सुविधाओं को भी सरकार को देखना पड़ेगा, विकास करना पड़ेगा, जिससे लोगों को और युवाओं को रोजगार अहम भूमिका होगी।
हम्म हम्म हम्म, ठीक है, समझ गए।
और इस बार योगी सरकार को सबसे ज्यादा जो किसानों की छुट्टा जानवर की समस्या है, इसके लिए कोई एक कठोर पहल उठानी पड़ेगी।
हम्म
जिस तरीके से छुट्टा जानवर आज भी रोड पे दिख रहे हैं, इनको खत्म की जा सके, इनको कहीं सुरक्षित जगह पे रखा जा सके, जिससे कि लोगों को समस्या ना आवे।
हम्म
लोगों का एक्सीडेंट हो रहा है, किसानों के खेत चढ़ जा रहे हैं, तो किसान इसके लिए काफी थोड़ी नाराजगी किसानों में रही है, जिस वजह से सपा को इतनी सीटें यूपी में बढ़ी है।
ठीक है, हाँ, ठीक है। आप कह रहे हैं कि वोट दिया है तो समस्या ना आवे, बहुत बढ़िया चीज़ है।
जी।
लेकिन हमारे साथ विवेक जी भी हैं। विवेक जी ये बता रहे हैं हमारे सहयोगी अनुराग जी कि बेरोजगारी की बड़ी समस्या है, इसको दूर करने के लिए उपाय देखिए होता है, हर व्यक्ति के दिमाग में उपाय होता है, आपके दिमाग में भी कोई ना कोई तो उपाय होगा कि यहाँ पर बेरोजगारी की जो समस्या है, युवाओं युवा उससे कैसे निजात पा सकते हैं।
देखिए, बेरोजगारी तो देखिए, बेरोजगारी की जो समस्या है ये कोई अ, हमारे जिले की नहीं है, बेरोजगारी की समस्या पूरे देश में है।
हम्म
और इसके लिए तो गवर्नमेंट को इस पे कुछ वर्कआउट करना पड़ेगा कि हम एम्प्लॉयमेंट के लिए क्या करें, क्योंकि हम पिछले दो चार साल का अगर सर्वे उठाकर देखते हैं तो एम्प्लॉयमेंट के नाम पर कुछ नहीं हुआ है।
हम्म हम्म
तो अगर एम्प्लॉयमेंट के नाम पे कुछ तो इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना पड़ेगा। अब आप फैक्ट्रियां बढ़ाते हैं कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या करते हैं, किस तरीके से लोगों को रोजगार मिले, या फिर आप रूरल एरियाज में कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम युवाओं के लिए कुछ इस तरीके की व्यवस्था की जाए कि जिससे कम से कम वो कुछ लोन वगैरह कुछ इस तरीके का जिससे वो कम से कम कुछ अपना, हाँ, कुछ लोन वगैरह भी दे सकें जिससे कम से कम युवा कुछ कर सके।
हम्म सपोर्ट सपोर्ट दे दें, लोन दे दें, लोन दे दें, मैं समझ रहा हूँ आपकी बात। हाँ। हम्म
क्योंकि अगर पिछले दो चार सालों की बात करें तो एम्प्लॉयमेंट पे तो अ, लोगों का ये गुस्सा जायज है कि एम्प्लॉयमेंट नहीं हुआ है अभी।
हम्म विवेक जी आ, आ,
अब सरकार इस बात का रोना रोती रहती है कि भाई कोरोना और कोरोना के बाद से जो है, लेकिन अब ये कब तक कोरोना चलेगा?
हम्म
कम से कम अगर आदमी कुछ करेगा नहीं, कुछ कमाएगा नहीं, तो फिर उसकी नीड, बेसिक नीड कैसे पूरी होगी?
हम्म जी। और विवेक जी आप क्या करते हैं? आप छात्र हैं कि व्यवसाय करते हैं, क्या करते हैं?
नहीं, मैं छात्र नहीं हूँ, मैं एक व्यापारी हूँ। और हमारा कुछ हाँ, ये हमारी शॉप है।
ठीक है, ये दुकान है आपकी? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नाम भी बता दीजिए अपनी शॉप का, आएंगे तो गोंडा जरूर आएंगे।
ये हम ये हमारी किलर का आउटलेट है हमारा, के लॉन्च, ये डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के सामने पड़ता है।
हाँ हाँ, ओके ठीक है, बहुत बढ़िया। एक और हमारे साथ एक और हमारे साथ, क्योंकि बेरोजगारी का जो मसला है उसको लेते हुए चलते हैं, आप भी हमारे साथ हैं, तो मैं आपसे भी जानना चाहूँगा कि बेरोजगारी के मसले को लेकर अनुराग जी ने सवाल उठाया कि बेरोजगारी का जो मसला है गोंडा में बहुत ज़्यादा हो चुका है, और इसको लेकर विवेक जी ने भी कहा कि है तो, लेकिन ये हर जगह है, इस पर काम करने की ज़रूरत सिर्फ गोंडा नहीं बल्कि पूरे समूचे uttar pradesh में है।
बिल्कुल आइए, स्वागत है। हम्म, हम्म।
इस पर थोड़ा सा आप भी प्रकाश डाल दीजिए, लाइट डाल दीजिए।
जी सर।
हाँ, मैं कह रहा था कि अनुराग जी ने कहा कि बेरोजगारी की जो समस्या है वो गोंडा में दरअसल ज़्यादा प्रभावी है, ज़्यादा हो गई है, तो इसको लेकर विवेक जी ने कहा कि गोंडा ही नहीं ये समूचे uttar pradesh में है। तो मैं कह रहा हूं इस पर थोड़ा आप भी प्रकाश डालिए, लाइट डालिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल ये बिल्कुल ये बात सही है कि पूरे uttar pradesh में जो है बेरोजगारी की समस्या बहुत है।
हम्म हम्म
बेरोजगारी की समस्या है, लोग आज भाग के दिल्ली बम्बई, अभी लॉकडाउन में आप देखिए, आपके दो चार लाख।
नहीं देखिए, अब देखिए, अब देखिए, ये देखिए, मैं आप आप समझे नहीं मेरी बात को, आप समझे नहीं। चुनाव खत्म हो चुके हैं, अब ये कोई मुद्दा तो है नहीं, अब इसको चाहे सुबह रोएं, दोपहर रोएं, रात रोएं, कोई मुद्दा तो है नहीं। अब ये जिन्हें जीतना था वो तो जीत गए, जिन्हें कुर्सी पे बैठना था वो तो बैठ गए। अब हम बात करेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन बेस की, कि सॉल्यूशन क्या हो सकता है।
नहीं,
बेरोजगारी है वो तो मुझे भी पता है, आपको भी पता है, सबको पता है, इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है?
बेरोजगारी सर, अगर अगर यूपी में अगर फैक्ट्रियां लग जाए, हर तीसरे जिले में एक एक फैक्ट्री लगे तो चार दस हजार आदमी तो उसमें से ही जाएंगे ही ना।
हाँ हाँ हाँ
तो लोग आदमी बम्बई दिल्ली भाग के वहां से, आप दो हज़ार उन्नीस में देखिए पीछे, वहां से लोग पैदल चल के बिहार।
हम्म नहीं नहीं <clears throat> मतलब आप क्या करिए, गोंडा का बता दीजिए, गोंडा का सॉल्यूशन क्या है। अगर गोंडा का सॉल्यूशन क्या है, गोंडा में बेरोजगारी रोकने का सॉल्यूशन क्या है, दो चार विधायक देख ले तो फिर फायदा हो जाए थोड़ा सा ना।
नहीं नहीं, दो चार विधायक देखिए, विधायक तो हमारे जो काम करेगा सर, यहाँ विकास का है, विकास होगा, जो काम करेगा उसको लोग वोट करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
ऐसी बात नहीं है, जो काम करेगा उसी को वोट करेंगे।
हम्म
और गोंडा की ये समस्या विकास का है, विकास उसमें हुआ है, इसे दो तीन सालों में इधर रोड हमारे आप अम्बेडकर नगर चौराहा से आप सीधे आप जयनारायण चौराहा तक जाएंगे, बढ़िया डिवाइडर रोड बन गई है।
हम्म हाँ हम्म हम्म
पहले ऐसा नहीं था, लाइटिंग सुविधा हो गई है, गली कूचों में सारी सुविधाएं हो गई हैं।
हम्म हम्म
ये जो सिविल पाइपलाइन की बात हो रही थी, अगर ये भी हो जाता तो थोड़ा सा जल भराव से समस्या थोड़ा कम हो जाती।
हम्म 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 ठीक है, जनता, आप कह रहे हैं कि विकास होगा तो जनता अपने आप ही वोट देगी, विकास हुआ होगा तभी वोट दिया होगा।
जी, मैं जनता, अगर जनता है क्या, अगर हम काम करेंगे तो लोग हमें खुद ही बुलाएंगे कि भैया आइए बैठे चाय पीजिए।
हाँ। अनुराग जी, अनुराग जी, चुनाव के चुनाव के नतीजे तो आ चुके हैं, लेकिन ये बड़ी विचित्र जनता है।
ऑटोमेटिक उसमें जनता खुद ही आपका साथ देगी। जी सर।
जैसे भाई साहब बता रहे हैं कि विकास को लेकर जनता वोट करेगी, कोई कह रहा है कि राशन को लेकर जनता वोट करेगी, कोई कह रहा है कि इस चीज़ को लेकर जनता ने वोट किया है, छुट्टा जानवरों की समस्या थी उसको लेकर वोट किया है, इन इन चीज़ों को लेकर वोट किया है।
जी
लेकिन दो चार आंकड़े हम भी पढ़ लेते हैं, इधर उधर हमारी आंखों के सामने आ जाते हैं। आप जातिगत समीकरण देख रहे थे कि किस तरीके से जनता ने वोट किया है।
जी बिल्कुल, बता दें कि इस बार चुनाव में जो जातिगत समीकरण प्रमुख रूप से देखा गया, राष्ट्रवाद पर इस बार भाजपा ने चुनाव लड़ा है।
राज राज हम्म हम्म
सारे स्थानीय मुद्दों को छोड़कर गोंडा में भी राष्ट्रवाद की बात करके चुनाव लड़ी है भाजपा ने और जातिगत समीकरण इस बार चुनाव में हावी रहा है।
हम्म
और जिस तरीके से सभी पार्टियां जातिगत को आंकड़े को लेकर अपने जीत के दावे कर रही है थे, उसी तरीके से भाजपा ने भी उस पर काम किया।
हम्म
उसके बाद भाजपा को इस मंडल में सबसे ज्यादा सीटें मिली हैं और सोलह सीटें मंडल में मिली हैं।
हम्म हम्म हम्म
प्रदेश में इतनी बड़ी बहुमत मिलने के बाद अब भाजपा सरकार बनाने जा रही है।
हम्म
जल्द अब आने वाले दिनों में आपको जल्द से जल्द मुख्यमंत्री इसमें आपका शपथ ग्रहण भी करेंगे।
हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं अब गोंडा में जो समस्या आपकी बात हम कर रहे हैं, तो गोंडा में जब तक यहाँ के लोगों की समस्याओं को हल नहीं निकाला जाएगा स्थानीय स्तर पर, तो लोगों की समस्या खत्म नहीं की जा सकती। सबसे ज्यादा जरूरत है गोंडा में विकास किया जा सके, गोंडा के लोगों को सीवर लाइन मिले, गोंडा को रिंग रोड मिले, ये सब काम गोंडा के युवाओं को लिए कोई फैक्ट्री लगे जिससे युवाओं को रोजगार मिल सके। यहाँ पे गोंडा में जैसे आपको बता दें कि एक I T I factory है गोंडा में जो बनी थी, वो अपनी दुर्दशा का शिकार है।
हम्म
वो कांग्रेस के राज में बनी थी, लेकिन आज तक उस पे उस पे काम नहीं, लोगों को जो लोग थे उनको बी आर एस देकर रिटायरमेंट दी जा रही है।
हम्म
वहां पर काम करने के लिए सरकार द्वारा कोई ऐसी योजना नहीं बनाई गई कि वहां पर जो I T I telephone की जो फैक्ट्री थी वो बंद होने के कगार पे, तो अगर उसी को मॉडिफाई करके कुछ नया रूप दिया जाए जिससे कि युवाओं को रोजगार वहां मिले, तो कहीं ना कहीं गोंडा के लिए एक रास्ता बनेगा और गोंडा को युवाओं को रोजगार मिल सकेगा।
हम्म
जी,
सब सबसे ज्यादा प्रेम किसको दिया है? ये जो सात सीटें आप बता रहे हैं, सबसे ज्यादा प्रेम कौन से विधायक को मिला है? मतलब सबसे ज्यादा मार्जिन जीत का कौन से विधायक का रहा है?
गोंडा में सबसे ज्यादा जो जो मार्जिन है वो आपको प्रेम नारायण पांडे जो तरफगंज विधायक है उनको तिरपन हजार के लगभग मार्जिन है।
हम्म
उसके बाद कैबिनेट मंत्री है रमापति शास्त्री, उनको पैंतीस पैंतीस हजार की मार्जिन है।
हाँ हाँ
इसी तरीके से गौरा विधायक हैं उनको तेईस चौबीस हजार की मार्जिन है। इसी तरीके से गोंडा
मतलब सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो जिम्मेदारी बढ़ गई है वो दरअसल पांडे जी की बढ़ गई है।
प्रेम नारायण पांडे जी हैं, उनको सबसे ज्यादा जो वोटों से जनता ने जिता के भेजा है।
हाँ
और चूंकि वो ब्राह्मण है तो ब्राह्मण <laughs> लोगों को
हाँ अरे नमत नाम लीजिए पत्रकार महोदय। <laughs> चलिए विवेक जी, विवेक जी ये बताइए, मैं वही बता रहा था अभी अनुराग जी हमारे बता रहे थे कि पांडे जी जो हैं उनको सबसे ज़्यादा मार्जिन से जिताया गया है, तो सबसे ज़्यादा वोट जहां मिलते हैं जिस विधायक को, आपकी सात सीटें हैं मान लीजिए, तो सबसे ज़्यादा शेयर जिनका सबसे ज़्यादा रहा है, सबसे ज़्यादा मार्जिन से वोट जी मिला है, जिनको भर भर झोली वोट दिया है जनता ने, तो सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी भी उनकी बढ़ गई।
हम्म। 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 हम्म।
ठीक है, अब जिम्मेदार
तो जिम्मेदारी तो देखिए अब किसी विधायक की रहती है कि भाई अब जनता ने अगर उनको वोट दिया है तो पांच साल अब उस, उसके लिए वो क्या करेगा विधायक होने के नाते।
नहीं नहीं मैं किस मैं किस मैं किस मैं किस बात से कह रहा हूं, मैं आपको बताता हूं कि एक विधायक ऐसे भी हैं uttar pradesh में जो जीते मात्र एक सौ सैंतालीस वोट से, सपा के सपा के कैंडिडेट से एक सौ सैंतालीस वोट से जीत गए।
हम्म। अच्छा।
तो अब वो मुंह फुला फुला घूम रहे हैं लोगों से, वो कह रहे हैं दिया किसे, इसे भी तो दिया होगा, बिल्कुल छूके निकल गए ना उनके।
हम्म। हुँ।
तो वो जान रहे हैं कि इनको भी बराबर मिला है, लगभग लगभग हमको भी बराबर मिला है, वो तो किस्मत है कि हम जीत गए।
हुँ। हुँ, हुँ। हाँ।
तो ऐसा है। तो यहाँ पर जहाँ पर एक तरफा वोटिंग हुई है, एक तरफा विधायक जी को पूरा जितवा के छोड़ दिया है, तो वहाँ जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा है।
हुँ। हुँ। नहीं, ज़िम्मेदारी तो ख़ैर होती ही है कि अभी अगर जनता अ, विधायक जी को बना रही है, लाइक कर रही है, तो कम से कम विधायक जी की भी रिस्पांसिबिलिटी बनती है कि भई अ, पब्लिक के लिए वो कुछ ऐसा करें कि जिससे कम से कम पब्लिक उसके साथ हमेशा रहे।
हम्म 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 पब्लिक तो मोटरसाइकिल छुड़वा दोगे तो भी साथ रहेगी।
हाँ, हाँ, ख़ैर जिस तरीके की अ, बेरोज़गारी है तो इस तरीके से अ, मोटरसाइकिल छुड़वा दें या दो चार पाँच सौ रुपए भी दे दिया जाए तो पब्लिक तो साथ में रहती ही है।
हम्म हम्म मोटरसाइकिल छुड़वा दीजिए और अपनी जात के जितने हैं उनको सबको अपना भतीजा बना लीजिए, भांजा बना लीजिए,
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
है ना। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है, सबसे अच्छी ट्रिक काम करती है। बाकी आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए कार्यक्रम में, तमाम जानकारी के लिए। अनुराग जी आपका विशेष रूप से बहुत बहुत शुक्रिया इतने अच्छे से चीज़ों को समझाने के लिए। तो आज का कार्यक्रम मेरा गांव मेरा देश गोंडा से आपको तस्वीर दिखा रहे थे, जहां पर सात की सात सीटें जो हैं वो बीजेपी ने जीत ली। बीजेपी ने गोंडा में क्लीन स्वीप किया। एक्स फैक्टर के बारे में जब बातचीत हुई तो पता लगा कि योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री मोदी का जो चेहरा है वो दरअसल चेहरा ना होकर एक ब्रांड है, और ब्रांड को देखते हुए जनता ने भर भर झोली वोट किया है। कल एक बार फिर आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया।